नमस्कार दोस्तों, जैसा कि मैंने अभी आपको अपने पिछले वीडियो में हैंड वाश के तरीके बताए थे, अब मैं आपको इसके साथ ही मांस लगाने का तरीका बताने जारी हूँ, जो कि आजकल वो भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो चलिए आए हम बताते हैं मांस लगाने का तरीका, मांस तो बहुत लोग लगाते हैं, लेकिन उसका सही तरीका किसी की नोज खुली है, किसी का माउथ खुला है, तो हमारे नोज और माउथ सब कवर होना चाहिए, जिसे की बहार के किटानों, वायरेस, जम्स हमारे अंदर न गुश सकें, तो इसलिए हमको मास लगाने का सही तरीका. सबसे पहले बच्चों, हमें सनिटाइजर लेकर के और हाथ में, अपने हाथ को सनिटाइज करना है, इसके बाद जो मास्क होगा, वो एक डबा होगा, जो की सब तरफ से बंद होगा, उसमें आपको मास रखना है, और फिर मास्क, जैसा कि मेरे इस पन्नी के अंदर रखा हुआ है मैंने मास को इसमें से निकाला और देखे कैसे पहलते हैं लाइक दिस अब देखे मेरा नोस और माउथ पूरा गवर है ठीके और फिर इसको अपने हसाब से आप सेट कर दिजे और लेकिन हमेशा इसका ध्यान लगे कि जो बीज का हिस्सा है नोस और माउथ वाला हिस्सा करें तो क्योंकि आप इसको त्श करेंगे तो आप बाहर से जा रहे हैं बाहर आप कुछ भी समानद गर्रम हुलते तो यह तो हो गया मास लगाना अब आपको जब मास उतारना होता है तो आप देखे कैसे उतारेंगे बहुत बच्चे इस तरह से उतारते हैं वो गलत है देखिए आप लोगने 20 से बहुत बच्च ऐसे उतार करके और फिर ऐसे ही लगा लेते हैं या इसको उतार लेते हैं लेकिन ये रॉंग है बच्चों अगर आपको मास उतारना है तो आपको कान की तरफ से मास ऐसे उतार करके और आपको फिर से वैसे ही पैक करके पन्नी में रखके और जब्बे में फिर्फे वैसे ही पैक करके रख देना है और यह भी देखना है कि बच्च्चा से कोभी बॉक्स ले सकते जो भी आपकी घर में अबलेबल हो तो उसको अच्छे से आपका वो बॉक्स बंद हो कवर हो जिसमें की बाहर से कोई भी जम्स किटाड़ों उसके अंदर गुस न सके तो ये हो गया आपका मास लगाने का और उतारने का तरीका इसके बाद भी आपको या तो हैंड वाश करना है अच्छे से साबुन से कोई भी साबुन हो या फिर आपको फिर से ही आपको सेनिटाइजर लेना है और अपने हाथ में असे ले करके और अच्छे से रख करके उसको लगाना है अच्छे से दोनों तरफ करके फिर आप अपने घर में आराम से रहे ठीक है दोस्तों बच्चों आपको अच्छा लगा वाश याद वीडियो तो इसके लिए फिर मैं आपको और वीडियो बना बना के भेजूंगी और थैंक्यू हमस्कार